Welcome साथियों, DEVBHOOMI education point में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आपने देखा पिछले कई समय से जैसे अनेक भर्तियां निकली हैं, कई के एग्ज़ाम नहीं हो पाए हैं और कितनों के तो एग्ज़ाम हो गए, रिजल्ट भी आ गया और फिर उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया है। तो इसकी उम्मीद में कई अभ्यर्थी प्रत्येक दिन हमको मैसेज करते हैं कि सर इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन kab hoga, इसका परिणाम कब जारी होगा और इस परीक्षा के लिए जो है कई अनेक जितनी भी जानकारी है वो हमसे पूछा करते हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारी परीक्षाएं हैं और उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की उम्मीद कब तक है और क्यों ये जो है क्यों इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या रिजल्ट या फिर इसके एग्ज़ाम नहीं कराए कराए जा सके इस बीच। दोस्तों उत्तराखंड में आचार संहिता के चलते विभिन्न विभागों में कई संवर्ग के लगभग 900 पदों पर फिलहाल भर्तियां अटकी हुई हैं। वहीं पर चयनित 1432 सहायक अध्यापकों के दस्तावेजों का सत्यापन भी थमा है, जिससे इन्हें नियुक्ति पत्र नहीं मिल पाए हैं। विभिन्न विभागों ने उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में कनिष्ठ सहायक, सहायक लेखाकार, अनुदेशक, व्यवस्थापक, मनोवैज्ञानिक, विधि सहायक, फार्मासिस्ट, प्रयोगशाला सहायक के भर्ती प्रस्ताव भेजे थे और आईटीआई, सिंचाई, लोक निर्माण विभाग, महिला कल्याण, पर्यटन, पुलिस, कारागार, राज्य संपत्ति आदि विभागों की लगभग 900 भर्तियों का ये प्रस्ताव है। राज्य में विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने से आयोग इन पदों के लिए भर्ती विज्ञापित विज्ञप्ति जारी नहीं कर पाया है। तो यहाँ पर जो है इन विभागों की के लिए प्रस्ताव आया था लगभग 900 पदों के लिए और इसके लिए जो है आचार संहिता लगने के कारण इसके लिए विज्ञप्ति जारी नहीं हो पाई थी 900 पदों की। और बात करते हैं एलटी की, तो लगभग 1431-32 जो उसमें पद थे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था। तो बच्चे जो है काफ़ी समय से ये मैसेज हमको भी करते हैं और आयोग से भी संपर्क करने की कोशिश करते हैं बार बार कि जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इसका kab hoga, आचार संहिता के चलते इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो पाया था। आयोग के सचिव संतोष बड़ोनी ने बताया कि शिक्षा विभाग में 1432 चयनित शिक्षकों के दस्तावेजों का सत्यापन भी इसी वजह से नहीं हो पाया है। वहीं इन विभाग में 316 फॉरेस्ट का फॉरेस्टरों का फिजिकल टेस्ट भी इस वजह से शुरू नहीं हो पाया है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के सचिव कर्मेंद्र सिंह ने बताया कि भर्ती के 4 से 5 प्रस्तावों को लेकर प्रक्रिया जारी है। इसमें कुल 135 पद शामिल हैं। आचार संहिता के बाद भर्ती की विज्ञप्ति जारी की जाएगी। और वहीं अगर देखा जाए तो जिला सहकारी बैंकों का भर्ती, जिला सहकारी बैंकों का रिजल्ट भी जो है यहाँ पर लटका हुआ है चुनाव आचार संहिता के कारण। तो अब यहाँ पर जो है कई चीज़ें इस वजह से रुकी थी, लेकिन अगर आचार संहिता की अगर बात करेंगे तो आचार संहिता जो है 10 मार्च यानी कि जिस दिन तक मतगणना चलती है तो उस दिन तक आचार संहिता बनी रहती है। लेकिन यहाँ पर ये कहना है कि अगर चुनाव सॉरी निर्वाचन आयोग से कुछ परमिशन ले ली जाए और निर्वाचन आयोग अगर परमिशन देता है तो कुछ चीज़ों में ढील दे दी जाएगी, तो कुछ मतलब चीज़ें स्टार्ट करेंगे अगर चुनाव आयोग जो है परमिशन देता है निर्वाचन आयोग।
राज्य के सभी जिला सहकारी बैंकों में चतुर्थ श्रेणी पदों के लिए भर्ती आयोजित की गई थी। फिजिकल टेस्ट के साथ ही इंटरव्यू की प्रक्रिया भी पूरी हो गई थी। इससे पहले का परिणाम जारी होता, आचार संहिता लग गई। इसके कारण परीक्षा का परिणाम अभी तक रुका हुआ है। राज्य में कुल 450 पदों के लिए भर्ती आयोजित की गई थी। जिलावार विज्ञप्ति जारी की गई थी और जिला सहकारी बैंकों ने अपने अपने स्तर पर परीक्षा का आयोजन किया था। सिर्फ फिजिकल और इंटरव्यू के जरिए ही चयन होना था, जिसके लिए शारीरिक परीक्षा के नाम पर दौड़ कराई गई। चूँकि परीक्षा चतुर्थ श्रेणी की थी, इसीलिए लिखित परीक्षा नहीं हुई। तो यहाँ पर इतनी चीज़ें आप देख सकते हैं जो अटकी हुई थी। इसके साथ ही साथ अन्य छोटी मोटी चीज़ें भी आचार संहिता की वजह से अटक गई थी। लेकिन अब उम्मीद है इलेक्शन यहाँ पर जो है सक्सेसफुली उत्तराखंड में हो चुका है। तो अब जो है कुछ निर्वाचन आयोग से लेकर के परमिशन लेकर के कुछ चीज़ें कंडक्ट कराई जाएंगी। तो उम्मीद करते हैं जल्द ही हो जाए और Document verification LT का होता है तो उसके बाद ही आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलने वाला है। तो 10 मार्च के बाद ही ये सारी चीज़ें संभव हो पाएंगी। हो सकता है कुछ चीज़ें जो है इससे पहले भी हो जाए। तो दोस्तों ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को और उम्मीद करता हूं आप लोगों को हमारी इन्फॉर्मेशन पसंद आती है। अगर आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना है, आपने शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।